Hello friends, I am Anmol. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे लॉ फील्ड में आप अपना करियर कैसे बनाएं। यदि आप लॉ करना चाहते हैं तो आप ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि यदि आप ये वीडियो लास्ट तक देखते हैं तो आपको लॉ के फील्ड में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे एंड आप लॉ में कौन कौन से कोर्स कर सकते हैं, आपको कोर्स करने के फ़ायदे क्या हैं, आपको कौन कौन सी जॉब मिलती है, आपकी सैलरी कितनी होती है, इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपके इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स, लॉ करने के सबसे ज़्यादा फ़ायदे ये होते हैं कि यदि आप लॉ कर लेते हैं तो आपको यदि जॉब भी नहीं मिलती है तो आपको भटकने की ज़रूरत नहीं होती है। ऐसे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जिनसे आप बेरोज़गार नहीं रहेंगे, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम इसके कोर्स की बात करें कि लॉ में आप कौन कौन से कोर्स कर सकते हैं। तो लॉ में आप कोर्स कर सकते हैं B A L L B, L L B और एल एल एम। फ्रेंड्स, हम एक एक करके तीनों कोर्स के बारे में जानेंगे, इसके बाद हम फ़ायदे जानेंगे इन कोर्स को करने के। पहले आप जान लें कि ये कोर्स होते क्या हैं। बात करें हम B A L L B, तो फ्रेंड्स ये फाइव इयर्स कोर्स होता है। इसका फुल फॉर्म आर्ट्स इसका full form bachelor of arts plus bachelor of law होता है। यह फाइव इयर्स कोर्स आप ट्वेल्थ बाद कर सकते हैं। आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, मैथ्स, बायो, कॉमर्स या आर्ट्स, किसी भी स्ट्रीम से ट्वेल्थ मान्यता प्राप्त बोर्ड से आप पैंतालीस परसेंट से यदि पास कर सकते पास करते हैं तो आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। यह ज़रूरी नहीं है कि आपने ट्वेल्थ आर्ट्स से किया है तो ही आप B L L B में एडमिशन ले सकते हैं। आप किसी भी स्ट्रीम से हो, आप बी एल एल बी में एडमिशन ले सकते हैं। B L L B जो कोर्स होता है इसमें आप बी ए के सब्जेक्ट और लॉ के सब्जेक्ट दोनों एक साथ पढ़े जाते हैं। इसमें टेन सेमेस्टर होते हैं और वन ईयर में टू सेमेस्टर होते हैं। हम बात करें सब्जेक्ट की तो आप इसमें अर्थशास्त्र, इतिहास, राजनीति विज्ञान, समाजशास्त्र के साथ साथ नागरिक लॉ, आपराधिक लॉ, श्रम लॉ, टैक्स लॉ, प्रशासनिक law, corporate law, patent law आदि विषयों का अध्ययन करते हैं। हम बात करें कि B L L B कहाँ से करनी चाहिए, तो फ्रेंड्स आप B L L B में एडमिशन लेने के लिए आप किसी भी गवर्नमेंट, सेंट्रल या प्राइवेट यूनिवर्सिटी या कॉलेज से आप अपने बी एल एल बी कर सकते हैं। बट आप जहाँ से भी यह कोर्स करना चाहते हैं पहले आप चेक कर लें बी सी आई जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया होती है उससे प्रमाणीकृत है या नहीं। यदि प्रमाणीकृत है तो ही आप यह कोर्स करें। अब हम बात करें L L B की, तो फ्रेंड्स L L B का फुल फॉर्म लेजिस्लेटिव लॉ होता है। यह थ्री इयर्स कोर्स होता है। यदि आप इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि आपने ग्रेजुएशन में बी ए किया है तो ही आप एल एल बी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। यदि आपने B com, B B A, B S C कुछ भी किया है, आपका ग्रेजुएशन है, तो आप एल एल बी में एडमिशन पा सकते हैं। एल एल बी आप कहीं से भी कर सकते हैं, बट बहुत सारी कॉलेज यूनिवर्सिटी होती हैं जिनमें आपको प्रवेश परीक्षा पास करने के बाद ही आपको एडमिशन दिया जाता है। परंतु बहुत सारी यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज भी होती हैं जहां आपको बिना परीक्षा दिए आपका एडमिशन आपको एल एल बी में मिल जाता है। L L B L L B में आपको लॉ के सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। इसमें आपको कोई भी आर्ट से या अदर सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी सब्जेक्ट नहीं पढ़ाए जाते हैं। यहाँ आपको थ्री ईयर लॉ पढ़ने मिलेगा। अब हम बात करें एल एल एम, तो फ्रेंड्स हम एल एल एम की बात करें तो L L M master of law होता है। यदि आप लॉ के बारे में बहुत ज़्यादा डीपली जानकारी लेना चाहते हैं, अर्थात आप लॉ के बारे में एक विशेषज्ञ बनना चाहते हैं और लॉ के क्षेत्र में संपूर्ण जानकारी एकत्रित करना चाहते हैं, तो आप यह कोर्स कर सकते हैं। L L M L L M जब आप करते हैं तो आपको एल एल बी या V L L B complete होना चाहिए, इसके बाद ही आप एल एल एम कर सकते हैं। एल एल एम एक मास्टर डिग्री है, इसमें आपको लॉ की संपूर्ण जानकारी हो जाती है, इसलिए आपको मास्टर ऑफ लॉ कहा जाता है। फ्रेंड्स हमने बात की कि लॉ से रिलेटेड कौन कौन से कोर्स होते हैं और आप ये कोर्स कहाँ से कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे फ़ायदे की, क्योंकि कोई भी कोर्स या कोई भी पढ़ाई हम जब करते हैं तो पहले हम इसके फ़ायदे देखते हैं, इसके बाद ही हम उस कोर्स में एडमिशन लेते हैं। तो अभी हमने इसके कोर्स देखे, अब हम देखेंगे कि लॉ फील्ड में आप अपना कैरियर कैसे बना सकते हैं, क्या आ, क्या क्या इसमें बड़ी नौकरी होती है, क्या पद होते हैं जो आपको बेहतर भविष्य बनाएंगे। तो इसमें सबसे बड़ा जो पहला होता है ऑप्शन होता है आपके पास, वो होता है वकालत, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो वकालत को ही चुनते हैं, वो जिसे हम बोलते हैं वकील। इसके दो शब्द होते हैं, लॉयर और एडवोकेट। इन दोनों शब्द का अपना अपना एक अर्थ होता है। मैं अभी इन सब के बारे में बात नहीं कर रही हूँ इस वीडियो में, आगे हम डिस्कस करेंगे इन दोनों टॉपिक के बारे में। अभी फ़िलहाल हम देख रहे हैं, अभी हम टॉपिक टॉपिक देख रहे हैं कि कौन कौन से आपके पास बेहतर ऑप्शन है। लॉ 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 में पहला आपके लिए होता है वो लॉयर होता है, वकालत करना होता है, वो एडवोकेट और लॉयर दो नाम से है जाने जाते हैं। इस पेशे के लिए आपको आ, कोई एक्सपीरियंस की या किसी अदर कोर्स की ज़रूरत नहीं होती है। यदि आप B L L B, L L B या एल एल एम या सिंपल B L L B करते हैं तो भी आप वकालत कर सकते हैं।
वकालत इस फील्ड में सबसे अच्छा फ़ायदा यही होता है कि आप ऑल इंडिया कहीं से भी आपने वकालत की है तो आप किसी भी कोर्ट अदालत में जाकर वकालत कर सकते हैं। इसके लिए आपको बार काउंसिल ऑफ इंडिया का रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। जैसे ही आप वहाँ रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, इसके बाद आपका एक एग्ज़ाम होगा जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया लेगी। आप इस एग्ज़ाम को पास करते हैं तो आपको एक रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा। उस रजिस्ट्रेशन से आप कहीं भी ऑल इंडिया के किसी भी अदालत में आप वकालत कर सकते हैं, यानी केस लड़ सकते हैं। आप एक लॉयर हैं। अब हम बात करें कॉर्पोरेट नौकरी, तो कॉर्पोरेट नौकरी जो है वो आप कैसे कर सकते हैं। तो कॉर्पोरेट क्षेत्र में आप किसी भी क्षेत्र में, हम बात कर रहे हैं सेकंड ऑप्शन की। जी हाँ, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑप्शन आपके पास होता है। आप बैंक और वित्तीय सेवा विभाग, वित्तीय और लेखा विभाग, मानव संसाधन विभाग, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, पर्यटन उद्योग, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, ई कॉमर्स उद्योग जैसे बड़े बड़े उद्योगों में, बड़े बड़े विभागों में आप एडवाइज़र के तौर पे काम कर सकते हैं। यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन हैं जॉब के। फ्रेंड्स, यहाँ आपको बहुत सारी कंपनियों द्वारा आपको पैकेज भी दिया जाता है और यह पैकेज आपको आप जिस भी कॉलेज से आप कर रहे हैं वहाँ के कैंपस से भी आपको प्रोवाइड करवाया जा सकता है और आपको एक बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाता है अपने भविष्य के लिए। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा सैलरी में जॉब मिलती हैं, बहुत बड़ी बड़ी जॉब मिलती है, इनकी सैलरी काफ़ी हाई होती है। आपको ऑल इंडिया में कहीं भी यह अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, आप कहीं भी आपको जॉब मिल सकती है। तो आप इन सभी उद्योगों विभागों में आप एडवाइज़र के तौर पर कार्य कर सकते हैं। आगे हम बात करें न्यायाधीश। न्यायाधीश इस फील्ड की सबसे बड़ी जो पद होती है वो न्यायाधीश ही होती है। लॉ फील्ड की बात हम करें तो लॉ फील्ड में यदि आप न्यायाधीश बनना चाहते हैं तो यह ज़रूरी नहीं है कि आप सभी कोर्स करें, एल एल बी और एल एल एम करें। यदि आप बी एल एल बी करते हैं या आप एल एल बी करते हैं तो आप न्यायाधीश बनने योग्य हैं। न्यायाधीश बनने के लिए आप भारतीय नागरिक होना चाहिए और आपकी जो डिग्री है, आपने जो कोर्स कर रखा है, एल एल बी हो, बी एल एल बी हो या एल एल एम हो, यह एक ऐसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा प्रमाणीकृत हो। यदि यह प्रमाणीकृत नहीं है तो आप इस जज यानी हम जिसे बोलते हैं न्यायाधीश, इसके लिए आप उम्मीदवार नहीं कहलाएंगे, आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। हम एज लिमिट की बात करें तो इसमें थर्टी फाइव ईयर्स से Forty five year maximum age limit होती है। मिनिमम की बात करें तो ट्वेंटी वन ईयर इसकी मिनिमम एज होती है। और इसमें अलग अलग स्ट्रीम में जज होते हैं, उस हिसाब से आपकी एज लिमिट होती है। जैसे हम बात करें सिविल जज तो सिविल जज क्लास टू, सिविल जज क्लास वन, इन सभी के लिए जो एज लिमिट है वह थर्टी फाइव इयर्स होती है। हम ए डी जी की बात करें तो फोर्टी फाइव इयर्स होती है। इससे ज़्यादा की एज के जो कैंडिडेट नहीं होते हैं, उम्मीदवार नहीं होते हैं। बहुत सारे स्टेट ऐसे होते हैं जहां आपको न्यायालय में न्यायालय की जो न्यायाधीश होते हैं वह न्यायाधीश के लिए अप्लाई करने के लिए आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, सात से दस साल का आपका अनुभव आपके पास होना चाहिए। लेकिन बहुत सारे स्टेट ऐसे भी हैं जहां अनुभव नहीं मांगते। जैसे हम बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश का जो हाई कोर्ट है वह यह पेपर कंडक्ट कराता है और वह एक्सपीरियंस नहीं मांगता है। वहाँ आपको कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है, बस आपकी लॉ की डिग्री होना चाहिए, बी एल एल बी या एल एल बी, तो आप पेपर दे सकते हैं। आगे हम बात करें कानूनी सलाहकार, लीगल एडवाइज़र, ये भी एक बहुत अच्छा पोस्ट होता है आपके लिए। यह एक कानूनी सलाहकार का एक एक बड़े निगम या एक संगठन के साथ ही एक ग्राहक को कानूनी सलाह देता है। सलाहकार की जिम्मेदारी एग्रीमेंट्स तैयार करना, बातचीत करना, कॉर्पोरेट कानून का पालन करवाना और कर्मचारियों के साथ ही मैनेजमेंट से जुड़ी विवादों में सलाह देना होता है। यदि आप कानून की सलाह लेना चाहते हैं तो आप जिनसे हम सलाह लेते हैं उन्हें कानूनी सलाहकार कहा जाता है। तो आप लीगल एडवाइज़र के तौर पे यानी कानूनी सलाहकार के तौर पर भी अपना आ, काम कर सकते हैं। आगे हम बात करें कंपनी सचिव, तो कंपनी सचिव या कंपनी सेक्रेटरी को कंपनी चलाने के अहम पहलुओं के साथ साथ कानूनी मामलों की अच्छी समझ होनी चाहिए। इसलिए बी एल एल बी जैसी लॉ की डिग्री वाले छात्रों के पास कंपनी सेक्रेटरी बनने का बेहतर विकल्प होता है। उम्मीदवारों को सी एस में एक सर्टिफिकेट कोर्स करना होता है। इसकी पढ़ाई के केवल इंडियन कंपनी सेक्रेटरी इंस्टीट्यूट करवाता है। यदि आप सी एस का कोर्स करना चाहते हैं तो ये कोर्स केवल इंडिया में आई सी एस आई यानी इंडियन कंपनी सेक्रेटरी इंस्टीट्यूट ही आपको करवाता है। यदि आप ये कोर्स कर लेते हैं तो आपको कंपनी सचिव के तौर पर कहीं भी आपको जॉब मिल सकती है।
तो ये बात की हमने लॉ के लिए, लॉ की फील्ड के लिए कि कितने अच्छे ऑप्शन आपके पास होते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप लॉ कर लेते हैं तो आपको फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, इतने सारे ऑप्शन आपके पास होते हैं। आप कहीं किसी भी कंपनी में एडवाइज़र के रूप तौर पर काम कर सकते हैं। तो आप यदि लॉ करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो देख के आपको सब समझ आ गया होगा कि लॉ क्या होता है, इसमें कोर्स क्या होते हैं, तो और इसके ऑप्शन आपके पास फ्यूचर में क्या क्या करने के होते हैं। तो आप ये सभी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पहलू थे कि आप जानें। अब हम आम तौर पर बात करें कि लॉ सामान्य नागरिक के लिए लॉ के क्या फ़ायदे हैं। तो लॉ यदि आपने पढ़ रखा है तो आपको सबसे बड़े फ़ायदे तो यही हैं कि आपके जीवन में आपको कोई भी परेशान नहीं कर सकता, क्योंकि आप लॉ के ज्ञाता हैं, आप विधि को जानते हैं। यदि आप विधि के ज्ञाता हैं, विधि को जानते हैं, तो आपके साथ कभी कुछ गलत नहीं होगा। आप हमेशा सही गलत बता सकेंगे, क्या नियम है, क्या कानून है, आपको कोई परेशान नहीं करेगा। और हमारे यहाँ, हमारे भारत में जो विधि है उसको सबसे ज़्यादा मान्यता दी गई है, तो आपको यहाँ तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलने वाले हैं। विधि के विधि का ज्ञान होगा आपको, जीवन में कोई परेशानी नहीं आएगी। तो I hope कि आपके लिए लॉ से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। यदि आप लॉ के बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।